नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो रघुवीर सहाय द्वारा रचित हंसो हंसो जल्दी हंसो, आइए इस कविता को पढ़ते हैं। हंसो तुम पर निगाह रखी जा रही है, हंसो अपने पर न हंसना क्योंकि उसकी कड़वाहट पकड़ ली जाएगी और तुम मारे जाओगे। ऐसे हंसो कि बहुत खुश न मालूम हो, वरना शक होगा कि यह शख्स शर्म में शामिल नहीं और मारे जाओगे। हंसते हंसते किसी को जानने मत दो, किस पर हंसते हो सबको मानने दो कि तुम सबकी तरह परास्त होकर एक अपनापे की हंसी हंसते हो। जैसे सब हंसते हैं। बोलने के बजाय जितनी देर ऊंचा गोल गुंबद गूंजता रहे उतनी देर तुम बोल सकते हो अपने से। गूंज थमते थमते फिर हंसना, क्योंकि तुम चुप मिले तो प्रतिवाद के जुर्म में फंसे। अंत में हंसे तो तुम पर सब हंसेंगे और तुम बच जाओगे। हंसो पर चुटकुलों से बचो, उनमें शब्द हैं, कहीं उनमें अर्थ न हो जाए किसी ने सौ साल पहले दिए हों। बेहतर है कि जब कोई बात करो तब हंसो, ताकि किसी बात का कोई मतलब न रहे। ऐस और ऐसे मौक़ों पर हंसो जो कि अनिवार्य हों, जैसे गरीब पर किसी ताकतवर की मार, जहां कोई कुछ नहीं कर सकता उस गरीब के सिवाय, और वह भी अक्सर हंसता है। हंसा हंसो जल्दी हंसो, इसके पहले कि वे चले जाएं, उनसे हाथ मिलाते हुए, नजरें नीची किए हुए, उसको याद दिलाते हुए हंसो कि तुम कल भी हंसे थे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद। चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को।